हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Dragon Ball Z Kakarot PC version game की, जो कि मार्च 2020 में लॉन्च हुआ था। इसमें हम इस गेम की Minimum Requirement क्या है और इसमें रिकमेंडेड रिक्वायरमेंट क्या है, इसको टेक्निकल सेटअप कैसे करना है और इसे अपने सिस्टम पर इंस्टॉल कैसे करना है। So get ready to experience the legendary battle of Dragon Ball Z. Let's start it. तो सबसे पहले हम बात करेंगे DRAGON BALL Z KAKAROT के फीचर्स के बारे में। तो इसके अंदर सबसे पहले playable character जो है वो सिर्फ और सिर्फ GOKU है और उसके outfit के कलर्स जो है वो आपको पांच आउट अल्टरनेट कलर्स मिलेंगे, जिसमें GOKU एक लॉबी अवतार के रूप में है। अब बात करेंगे हम इसके System Requirement की। तो इसके लिए सबसे पहले Minimum Requirement क्या क्या है उसके बारे में हम जान लेते हैं। सबसे पहले तो हमें इसके लिए sixty four bit processor operating system चाहिएगा। Minimum Windows seven S P one sixty four bit होगा तो भी चलेगा। Processor इसके लिए जो है वो Intel Core i5-2400 या फिर A M D Phenom second X six eleven hundred T से काम चल जाएगा। और Memory Minimum जो है आपको रैम इसके अंदर चार जी बी रैम चाहिएगी। Graphics जो है वो GeForce GTX 750 Ti या फिर रेडियन का H D seven nine five zero से काम चल जाएगा। DirectX इसके आपको अंदर Version 11 चाहिएगा और Minimum Storage जो है वो thirty six G B available space होना चाहिए। और इसी के साथ अपन बात करते हैं इसके लिए रिकमेंडेड रिक्वायरमेंट क्या है, जिसके अंदर इस गेम आपका बहुत ही स्मूथ चलेगा, लैगिंग नहीं आएगी। तो उसके लिए आपको इसके लिए सबसे पहले वही sixty four bit processor operating system चाहिएगा। Windows 10 अगर आपके पास में 10 होगा 64-bit तो बहुत अच्छा चलेगा। और Intel Core i5 लेकिन थर्टी फोर सेवेंटी या फिर A M D Ryzen three twelve hundred होगा अगर processor तो बहुत अच्छा होगा। Memory आपको इसमें कम से कम आठ जी बी रैम रखनी पड़ेगी और Graphics जो है वो GeForce GTX nine sixteen या फिर Radeon R nine two eighty X से काम चल जाएगा। DirectX इसके अंदर Version 11 होना चाहिए। अब बात करते हैं इसके टेक्निकल सेटअप की। तो Dragon Ball Z Kakarot dot R A R file अगर आप किसी साइट से डाउनलोड करते हैं तो वो आर ए आर फाइल ही होगी जिसे आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। डाउनलोड फाइल साइज़ जो है वो thirty point seven G B होगी। ये फाइल जो है इसकी Storage ज़्यादा हो सकती है क्योंकि इसकी बैकएंड फाइल की साइज़ जो है अपडेट होने के कारण बढ़ती रहती है। और इसका सेटअप जो है वो ऑफलाइन इंस्टॉलर है, तो आप इसको एक बार डाउनलोड करना होगा और उसके बाद में आप इसको इंस्टॉल कीजिए और मज़े से गेम खेलिए। अब बात करते हैं इंस्टॉलेशन की। तो इंस्टॉलेशन करते वक्त मेरी आप सभी को एक ही राय है कि जब भी आप इस गेम को इंस्टॉल करो तो आप अपने सिस्टम के अंदर जो भी आपने सिक्योरिटी या एंटीवायरस प्रोग्राम इंस्टॉल करके रखा है उसको इस गेम को इंस्टॉल करते वक्त थोड़ी देर के लिए डिसेबल कर दे। बाद में भले आप इसको इनेबल कर सकते हो। उसके बाद में कुछ नहीं है, आपको जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है विन आर ए आर या फिर विन जिप के थ्रू।
इंस्टॉलर को ओपन करना है और गेम को इंस्टॉल करना है। हाँ, इसी दौरान मैं आपको एक और ट्रिक बता देता हूँ कि कई बार गेम को इंस्टॉल करते वक्त आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक ट्रिक आप ये यूज़ कर सकते हो कि आप अपने गेम का जो सेटअप फाइल है उसका आप पाथ चेंज चेंज कर सकते हो। लाइक अगर सी में इंस्टॉल कर रहे हो तो आप उसको डी ड्राइव में इंस्टॉल कर सकते हो। So thank you Dragon Ball lovers, आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखा। और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो से आप अपडेट रहें। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और यदि कोई रिएक्शन हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो till then thanks and will meet you soon. Bye bye.